जहाँ एक तरफ पूरे देश में कोरोना को लेकर तमाम तरह की सरकारों द्वारा इंतजाम किए गए थे, वहीं जेल प्रशासन ने पहली लहर और दूसरी लहर में बंदियों की सुरक्षा और व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए काफ़ी अच्छे प्रयास किए। वहीं तीसरी लहर की लगातार बात चल रही है, तो उसके लिए तीसरी लहर के लिए वैक्सीनेशन का कार्य यहाँ लगातार जेल प्रशासन में जारी है। और जानना चाहेंगे कि अब तक कितने बंदियों को वैक्सीनेशन किया गया है, साथ साथ उनकी तीसरी लहर से पहले क्या व्यवस्था की गई है जिससे कि बंदियों को कोई परेशानी सामने ना आए। हालांकि सर, देखा जा रहा है कि दूस, दूसरी लहर तक आप लोगों ने बड़ी मेहनत की है, वैक्सीनेशन भी कराया गया था। तीसरी लहर आने से पहले आपने क्या व्यवस्था की और किस तरह बंदियों में, में आपने वैक्सीनेशन कराया गया है?
देखिए, सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है, जो गाइडलाइंस थी, उसका हम लोग अभी भी वैसे ही पालन कर रहे हैं जैसे हम लोगों ने पहले किया था। और बंदियों में सोशल डिस्टेंसिंग, उनको मास्क सबको पहनना अनिवार्य कर रखा है और हाथ बार बार धोना, ये सब चीज़ें तो जो गाइडलाइंस है वो तो हम पालन कर ही रहे हैं। उसके साथ में हम लोग वैक्सीनेशन पे पूरा जोर दे रहे हैं। जैसा कि संभावना व्यक्त की जा रही है कि तीसरी लहर संभावित है बहुत जल्दी, तो हम लोगों का प्रयास है कि हम लोग सभी बंदियों के दोनों डोज जो है वैक्सीन, वो हम लोग उनको वैक्सीनेट करवा दें। तो इस क्रम में हम लोग लगातार प्रयासरत हैं और हमने 23 जून 2021 को 2400 बंदियों को वैक्सीनेट एक दिन में एक साथ करवाया था, जो कि मेरे संज्ञान में जो ये एक रिकॉर्ड है अपने आप में। और हम लोगों का सबसे मतलब अब अहम प्रयास यही है कि हम लोग वैक्सीनेशन पे सबसे ज़्यादा जोर दें।
सर, उत्तर प्रदेश सबसे हाईटेक जेलों में शुमार कहलाई जाती है डासना की जेल। कितने बंदी यहाँ पर हैं और उनको कोरोना से संबंधित किस तरह से आप लोग गाइडलाइन गाइडलाइन जारी करते हैं और अपने स्टाफ को किस तरीके से बताया जाता है?
गाइडलाइंस के लिए तो हम लोग अवेयर करते हैं। हमारी एक हेल्प डेस्क बनी हुई है जेल के बाहर। किसी भी कर्मचारी को बिना मास्क के प्रवेश नहीं दिया जाता है, उसकी स्क्रीनिंग करने के उपरांत ही जेल में प्रवेश दिया जाता है। बाकी बंदियों को अवेयर करने के लिए हम लोग जेल रेडियो का प्रयोग कर रहे हैं। जेल रेडियो के माध्यम से उनको हम लोग रोज़ अवेयर करते हैं कि जो सावधानियां बरतनी हैं उनको, वो सावधानियां उनको बहुत ही ईमानदारी से बरतनी है और उनकी स्क्रीनिंग समय समय पर करा रहे हैं हम लोग। और भी जो माध्यम है, अन्य माध्यम से भी हम लोग उनको अवेयर कर रहे हैं। पैम्पलेट्स छपवा के हमने बैरकों में लगवा दिए हैं ताकि उनको संज्ञानित रहे कि उनको क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है। बार बार हाथ धोना है, स्वच्छता का महत्व बता रहे हैं उनको। तो इस तरह से हम लोग प्रचार प्रसार कर रहे हैं।
सर, जैसे बाहर से आने वाले बंदी हैं उनको किस तरह अवेयरनेस किया जाता है, उनको क्या आप आइसोलेट किया जाता है या उनको किस तरीके से कोरोना से संबंधित जानकारी प्राप्त की जाती है?
देखिए, सबसे पहले तो हम लोग जो बंदी नए आते हैं उनकी एंटीजन रिपोर्ट नेगेटिव होती है तभी हम जेल में प्रवेश देते हैं। उसके बाद हम उनको एक अस्थायी कारागार है जेल में, उसमें रखते हैं और आरटीपीसीआर टेस्ट कराते हैं। जब आरटीपीसीआर नेगेटिव आ जाती है तभी उनको हम लोग वहाँ से हटा के एक क्वारंटाइन बैरक में शिफ्ट करते हैं, जहाँ उनको चौदह दिन रखने के उपरांत मुख्य कारागार में स्थानांतरित करते हैं। और बंदी जब प्रवेश होता है उस समय उसको पूरी तरह से सैनिटाइज़ किया जाता है, उसकी स्क्रीनिंग होती है, उसके कपड़े तुरंत जो ब्लीचिंग पाउडर में उसको क्या कहते हैं, घोल में उसके डुबा के उनके कपड़े डिसइनफेक्ट किए जाते हैं, उनको नए कपड़े देते हैं हम लोग। और बाकी उनको जब ये क्वारंटाइन अवधि में और इसमें हम लोग अवेयर करते रहते हैं कि उनको क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है, तो ये सब हम बहुत प्रयास करते हैं इसमें कि उसका परिणाम ये है कि पहली दो लेयर लहर जो आई हैं उसमें कारागार में कोई भी कोविड की वजह से किसी की मृत्यु नहीं हुई है बंदी, जो ये अपने आप में परिलक्षित करता है कि हम लोगों का प्रयास और ऊपर वाले की कृपा रही कि ऐसी कोई घटना नहीं हुई जो कोविड से किसी की मृत्यु हो पाए।
हालांकि ये थे हमारे साथ डासना की जिला जेल के जेल सुपरिटेंडेंट आलोक कुमार जी। उन्होंने कहा, साफ तौर पर कहा कि पहली और दूसरी लहर के बाद जिस तरह तीसरी लहर की आने की आशंका है उसको ध्यान में रखते हुए जितनी भी यहाँ बंदी हैं, लगभग 5000 के लगभग यहाँ बंदी हैं, तो 4200 से अधिक बंदियों का कोरोना वैक्सीनेशन करा दिया गया है। साफ तौर पर यहाँ स्वास्थ्य से संबंधित जो भी ज़रूरतें हैं उनको पूरा किया जाए। जेल प्रशासन के आला अधिकारी पूरी तरीके से चुस्त और मुस्तैद यहाँ दिखाई दिए, क्योंकि जिस तरीके कोरोना की लहर से बाहर के रहने वाले लोगों को काफ़ी दिक्कतें आई थी, तो यहाँ के रहने वाले लोगों को बड़ा ही फ़ायदा मिला। और यहाँ तक कुछ ऐसे बंदियों ने तो बाहर जाने से भी इनकार कर दिया, क्योंकि उनको यहाँ अच्छी सुविधा और कोरोना से बचाव के साधन लगातार मिल रहे थे। वीडियो जर्नलिस्ट माजिद सिद्दीकी के साथ एम जे चौधरी, My Bharat, गाजियाबाद।